हेलो एवरिवन, वेलकम टू सेकेंड एपीजोट अफ आवर मोंगोला जोरी ट्रीप लास्ट एपीजोट में हम लग दू बोर्ट साफ़े किये एक मॉर्णिंग और एक आफ्टरनून जिसमें हमने काफी से एक्शन स्पोट किया और उससे कैमेरा पे कैप्चर किया एक्शन के साथ साथ बहुत सरे डिफरेंट बार्ट स्पेसिस भी देखे अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो के बाद जरूर देख लीजिए उसका लिंक मैं आई बाटन और डिस्क्रिप्शन में शेर कर दूँगा आज भी हम लोग मॉर्निंग बोट साफरी पे आगए एक ब्यूटिफूल सानरेस के साथ आज का दिन स्टार्ट होगा आज गाइड ने एक लोकल फिशर्मेन से कुछ छोटा मचली ले लिया जिसको खाने के लिए बहुत साथे टार्ण और इंगरेट आ गए सोचा नहीं था इससे इतना अच्छा शौट मिल जाएगा टार्ण फिश को पकरने के लिए पानी के अंदर डाइग मार रहा था और फिड फिश को लेके पानी से बहार आ रहा था हाई शौटर स्पीट में उसका मोशन फ्रीज करके काफी से रह अच्छी शौट मिले अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलिए इससे चैनल को ग्रोव होने में काफी हेल्प होगा मैंने सौनी का A7-4 mirrorless और 200-600 mm लेके आया था अगर आपके पास सुपर टिलिफोटो लेंज नहीं है तो भी मॉंगला जूरी में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा यहां काफी पास से बाट दिख जाता है कैमेरा में ISO के minimum and maximum range select करके auto ISO पे डाल दीजिए फिर shutter speed पर टिलिट करके high shutter speed set कर लिजिए इस mode पे shutter speed चूज करने पे आपको optimal ISO best temperature के साथ मिल जाएगा कैमेरा को bus mode and auto focus continuous पे रख लिजिए इससे focus आपकी moving subject से नहीं हटेगा अब guide ने एक ब्रामनी काइट को spot किया वो अपना breakfast करने में busy था अब थोड़े देर बाद guide ने spot किया एक काइबीस फ्रोक पकर लिया यह काफी दूर पे था हमें पहुचते पहुचते action almost complete हो गया अन्द हम लोग पुरा पास भी नहीं जा पाए यह morning साड़े साथ के बाद धूप टेज होना start होता है इसलिए आज हम लोग यह shade वला बड़ा boat साफरी पे लेके आ गए बड़ा होने की करण यहां जो की पानी shallow है वो cross नहीं कर पहे दूसरा वला small boat आसानी से यहां cross कर रहा था क्या करे हम लोग दूर से ही photo लेने लगे फ्रोक के बाद दूसरे action भी start हो गया उसके पास में एक और आईविस ने स्नेक पकर लिया काफी स्ट्रागल के बाद फाइनली स्नेक को काबू कर पाए इहां एक हीरन ने भी स्नेक पकर लिया और आप खाने की ट्राइक कर रहा है अब तो बहुत सारे आईविस ग्रे एन पारपेल हीरन को स्नेक खाते हुए देखा हीरन को पहली बार देख रहा हो स्नेक पकरते हुए एक्शन फर्ट के साथ साथ मोंगला जोरी में बार्ट की धेर सरी डिफरेंट स्पेसिस भी दिखता है यह एक माइग्रेटरी बार्ट है ओरियेंट डल्ट प्रैटिन कोल गाइड ने बोला यह साइवेरियन बार्ट है काफी ब्यूटिफुल है यह जूम करके थोड़ा क्लोज से दिखाता हूँ यह है राडिशन डख इसे लोकली ब्रामनी डख भी बोला जाता है और पीछे है पीन टेल डग यह भी माइग्रेटरी बार्ट है इसका टेल का शेप के लिए इसको यह नाम मिला है सच में मोंगला जूटी बार्ड लफर के लिए पैरडाइस है आप अगर एक्शन फोटोग्राफी या बार्ट फोटोग्राफी करना चाते हो तो मोंगला जूटी में जुरूर आईए ऐसे भी अगर रोड़ी से हमें फोड़ी या चिलका खुमने के लिए आ रहे हो तो एक दिन मोंगला जूटी के लिए भी प्लैन कर लीजिए आपको अच्छा लएगा यहां आने का बेस्ट सेजन कौन सा है कैसे आना पड़ेगा स्टे आप्शन कॉस्ट डिटेल्स मैंने पिछले कॉंप्लीट गाइड टूर वीडियो में शेयर किया हूँ अब फ्लीज चेक कर लिजिए इस वीडियो के बाद वीडियो का लिंक मैं आई बाटन और डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दोंगा इसके साथ यह वीडियो इन करते हैं मिलते हैं एक और नए वीडियो में थैंक यू फर वाचिंग टेक क्यार